सुबे सारी 6 विजएकर ठाइम होए हैं तो मैं सुबे अभी सारे से ऊठ गई हूँ उठने बाद पहले अपने बालों को बांदोगी उसके बाद क्या करूँगे क्योंकि अभी हलकी ठंड है दोस्तो तो स्वेटर पहने बेज जाद जरूरी है तो मैं जैकेट पहन लेती हूँ और फिर लेके चलती हूँ आपको वहाँ जहां मैं डेली जाती हूँ तो आप चलो मेरे साथ दोस्तों गूड मॉर्निंग और दर्शन कीजी चीज के तो यह देखे सुरे नर्ण भगवन जी निकल गए हैं और काफी अच्छा व्यू लग रहा है लो यह देखो कितना सुन्दर है वालत छोड़ो और सुवए जल्दी उठो यह देखे चांद भी आपको नजर आया होगा वहाँ सुरज है और यहाँ चांद है और सामने बैठा एक बंदर है यह देखो कितना बड़ा बंदर बैठा है वहाँ पर और सुवए सुवए के टाइम यह चीज अच्छी लगती है और देखो चांद कितना अच्छा लग रहा है तो यह चीजें मज़ा दिलाती है और उसके बाद अपना क्या करना है सुवए अपनी चत पे राउंड मारों अगर भार नहीं जा सकते तो अपनी चत पे राउंड मारों काफी अच्छा नजारा लगता है दोस्तों यह देखे कितने बड़े-बड़े पंची है और थोड़ा सा डर भी लगता हूं क्योंकि यहां पर चेल भी बहुत उड़ती है और रोशनी बहुत तेज होगे सुरें नरण भगवान की और सुबह सुबह अपने फेस पे हाथ पर रुपए यह आप ले ओगे दूप तो आपका हाथ पर खुल जाएंगे देखो मैं आइडिया दे सकते ह योगी और मौस हो गया तो यह हमारी बेल दुबारश शुरू हो गई है करोद करना को इस पे खिलेंगे खुबसूरत फूर यहां पे हैं मिर्चे मिर्च लगी हुए बहुत ज़्यादा और यह कसूरी मेती जो मैंने सुखाई थी जो कि सूखी नहीं है अभी इसको अच्छे से फलाएंगे तब यह सूखेगी तब यह सूखी नहीं है तो इसको रख रहती है कि सूख जाएगे तो इसको लेकर जाएंगे यहां नहीं रखते हैं इसको यहां से उठाते हैं क्योंकि यहां तो यहां तो यहां पर दूप अच्छी आ रही है तो यहां पर रख देते हैं